दोस्तों पिछले कुछ लेसंस के अंदर आप लोगों ने अडोबी फोटोशाप में डिफ्रेंट टूस के मदद से पिक्चर्स को एडिट करना सीखा हम लोगों ने देखा कि डिफ्रेंट टूस के मदद से किस तरह हम फोटोग्राफ को रीटच और एडिट कर सकते हैं अच्छा अब आप लोगों को मैं जो टेक्नीक बताने लगा हूँ वो फोटोशाप के अंदर एक बहुत ही इंटरस्टिंग और मज़िकी टेक्नीक है इसको कहते हैं जी लेयर मास्क दोस्तों मास्क का मतलब क्या होता है मास्क का मतलब है निकाब जी हाँ पोटोशाप के अंदर हम अपनी किसी भी लेयर को निकाब चड़ा सकते हैं दोस्तों लेयर मास्क लगाने का फाइदा हमें ये होता है कि वैसे तो हम जब eraser tool वगयरा की मदद से कोई भी visual erase करते हैं तो वो हमेशा के लिए erase हो जाता है यानि कि delete हो जाता है लेकिन जब हम layer mask लगाते हैं किसी भी layer को तो उसमें जिस portion को हम erase कर रहे होते हैं वो actually हमारे पास save रहता है दोस्तों यह आप अपने सामने स्क्रीन पे एक visual देख सकते हैं यह एक नوجवान की तस्वीर है जिसके पीछे आपको एक background नजर आ रहा है background के अंदर आपको कुछ तारे नजर आ रही है अच्छा दोस्तों यह background जो है अगर हम इसको erase करना चाहें और इस नوجवान के पीछे कोई और background लगाना चाहें तो उसके लिए definitely हमें इस background को remove तो करना होगा लेकिन अगर हम इसके उपर layer mask लगाएं तो ना सिर्फ यह background डिलेट हो जाएगा, erase हो जाएगा बलके यह हमारे पास महफूज भी रहेगा और हम किसी भी वक्त इसको दुबारा वापिस लेकर आ सकते हैं तो चलें चलते हैं Photoshop की तरफ और सीखते है layer mask अच्छा दोस्तों यह देखें यह आपके सामने visual जो है यह मौजूद है और यह layer है जिसको मैंने नाम दिया है boy image का अच्छा अब हमने करना यह है कि हमने इस layer के उपर layer mask apply करना है और उसकी मदद से हमने यह जो पीछे net वाला background नजर आ रहा है इसको erase करना है लेकिन इस तरह से erase करना है कि यह हमारे पास महफूज रहे तो चलते हैं layer mask apply करते हैं आप सबसे पहले brush में जाएंगे brush में जाने के बाद आप दूसरा काम यह करेंगे कि यहां पे आपके पास जो आपकी color palettes हैं यानि कि foreground color और background color इसका आपने ध्यान रखना है कि यह जो foreground color है यह black होना चाहिए और background color यह आपका white होना चाहिए अगर यहां पे foreground पे या background पे कोई और colors होए तो दोस्तों आपकी masking जो है वो ठीक तरह से apply नहीं हो सकेगी लहाज़ा आपने यह शोर करने के बाद अब आपने यहां पे आने अपने layer panel के उपर दोस्तों layer panel पे यहां पे आपके पास एक option मौजूद है यह देखिए यह लिखावा आ रहा है जी add layer mask add layer mask पे जैसी मैंने क्लिक किया तो आपने देखा कि हमारी layer के साथ एक निया icon बनावा नजर आ गया है दोस्तों basically यह वाली जो image है यह हमारा layer है और यह जो white color का निया icon आपको नजर आया है यह अब वो mask है जिसको हम अभी इस image के उपर apply करेंगे तो चलें उपर black color रखते हैं नीचे white color रखते हैं और brush के साथ हम masking शुरू करते हैं दोस्तों हम masking स्टार्ट करने से पहले कोशिश करेंगे कि opacity को थोड़ा सा कम कर ले ताके जो visual हम erase करें वो थोड़ा smooth तरीके से erase हो अच्छा दोस्तों अब यहां पे हम जाके brush पैनल में soft वाला brush जो है उसको हम choose करेंगे और यहां से हम brush जो हो हलका हलका यहां पे apply करना शुरू करेंगे आप लोग देख सकते हैं कि यह जैसे जैसे brush यहां पे apply होता जा रहा है background जो है यहां से erase होना शुरू हो गई है और इस तरह से हम बाद उकाद इस technique के मदद से अपनी layout में बहुत खुबसूरत effect भी create किया करते है कि हम soft brush को लेके यहां से erase करना शुरू करते हैं बहुत light light कहीं से erase हमारा background जो होता है अच्छा इसके लावा हम इस पूरे background को अगर चाहें कि यह पूरे का पूरा जो हो जाए तो वो भी हम कर सकते हैं हम अपनी opacity जो है वो यहां से बढ़ा देते हैं और हम इसको जो है वो brush को apply करना शुरू कर देते हैं आपनों को पता है कि brush को आप बड़ा चोटा कहां से कर सकते हैं किस तिना से कर सकते हैं यह देखें अब यह मैंने brush को बड़ा किया है और मैं इसको erase करूं तो यह जो मेरा image है यह erase होना शुरू हो गया दोस्तों आप अगर F प्रेस करके रखेंगे और इस विजूल मोड के अंदर रहेंगे जहां पर आपका जो विजूल है वो एजी ली आपके सामने होगा तो यह आपके लिए जादा असान होगा अच्छा अब यह देखें दोस्तों यहां पर यह जो लेयर का एक निया आइकॉन बना था इसके उपर यह आपको black color जो है यह नजर आ रहा है दोस्तों यह black basically वो वाले area है जो यहां से मैंने erase की है और actually यह mask जो है यह एक apply हो चुका है मेरी इस layer के उपर अच्छा अब एक interesting चीज मैं आपको बताऊँ अगर मैं यह जो हमारे पास foreground color और background color है इन दोनों को अगर मैं inverse कर दूँ यानि के white उपर कर दूँ और black जो है वो नीचे कर दूँ तो अब जब मैं brush apply करूँगा तो यह देखें मेरा जो image मैंने erase किया था वो वैसे ही वापस आना शुरू हो गया तो दूसरों यह कितनी मज़े की बात है कि आप सिर्फ यहां से color को आप inverse करके अपना image जो है उसको आप erase भी कर सकते हैं और उसको आप वापस भी ला सकते हैं इसके अलावा अगर मैं इसको थोड़ा सा undo करूँ ताके जो मैंने भी mask apply किया था वो थोड़ा सा वापस आजए जैसे के यह देखें यह मास्क मेरा काफी हत तक वापस आगया अब यहां पर मेरे पास एक और option भी है यह जो मास्क पला आइकॉन है इसके ओपर right click करूँ और यहां से disable layer mask यह देखें दोस्तों cross का एक sign आपको इस icon के ओपर नजर आ रहा है delete layer mask करेंगे तो यह देखें जो मास्क में अपलाई किया था यह मास्क गाइब हो चुका है अच्छे दोस्तों हम यह वाले जो technique है वो आगे चलके layout design करने के लिए भी बहुत ज़्यादा इस्तमाल करेंगे और यह हमारे काफी काम आती है मैं ऐसा करता हूँ कि मैं यहां पर एक और image आप लोगों के लिए open करने लगाँ और मैं आप लोगों को कुछ और मज़े की चीज़ यहां पर करके दिखाता हूँ यह देखें दोस्तों यह एक बड़ा interesting सा modern सा मेरे पास visual है ठीक है जी अच्छा अब मैं क्या करता हूँ इसको मैं right click करके रास्टराइज कर लोगा क्यूंकि यह smart layer थी तो smart layer को हमें brush apply जब करना होता है smart layer पर तो उसके लिए हमें उसको rasterize करना होता है अब मैं background के उपर यहां पर एक gradient ले लोगा eye dropper tool के तूल के तूल के तूल मैं यहां से कोई color pick करता हूँ जी यह मैंने रेलिया जी brown के यहां पर जो हमारे पास बहुत interesting shades आ रहे हैं यह grey यह brown जो है यह मैंने यहां से choose किया और यह मैं gradient पर आता हूँ यह मैंने radial gradient रखा हुआ हूँ है और यह मैं यहां पर यह देखें कितना खुबसूरत सा मेरे पास एक background यहां पर create हो गया अच्छा आप मैं अगर चाहूँ कि इसी canvas के ओपर इस image को लेके मैं एक layout design करना चाहूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ कि यहां पर इस visual के ओपर apply करता हूँ जी layer mask जैसे भी मैंने आपको दूसरे visual पर layer mask apply करके दिखाया था अब हम आते हैं brush में यहां पर दोस्तों देखें यह जो नीचे एक line से बनी या रही है यह अक्सर layout के अंदर जो है वो interesting नहीं लगते कि हमारा जो visual है जिसको हम layout के अंदर इस्तेमाल करना चाहरे है वो हमारे background के अंदर merge हो जाएगा यह देखें यह आप देख सकते हैं कि यह कितना smoothly हमारा जो visual था यहां से यह पहले cut out के अंदर आ रहा था और अब ही हमारे background के अंदर बड़ा smooth तरीके से यह merge हो चुका है अगर इसके लावा आप यहां से ऊपर से भी थोड़ा सा effect के तोर पर इसको करना चाहें तो यह आप यह देखें यहां से भी हलका सा इसको आप mask को apply कर सकते हैं यह देखिए यह जो पीछे जंगल का और दरख्टों का वो visual है वो और ज्यादा इस mask की मदद से जाए वो इंटरस्टिंग होगे यह कहीं से light कहीं से dark visual जाए यह आपको नजर आ रहा होगा अब यहां पर आप text लगा के logo लगा के अपनी कोई बहुत इंटरस्टिंग सी जो layout है वो भी आप क्रियेट कर सकते हैं दोसों आप लोगों ने देखा कि layer mask कितनी इंटरस्टिंग टिकनीक है और इसकी मदद से हम अपने image का background erase भी कर जाते हैं और वो still हमारे पास महफूज भी रहता है और उसको हम किसी भी वक्त अपने लिए इस्तमाल कर सकते हैं किसी भी design के अंदर अच्छा इसी तरह से हम दो या multiple images को या एक से जादा images को एक दूसरे के उपर भी रख सकते हैं यानि एक layer को नीचे रखें और दूसरे visual को उपर रखें दूसी layer के अंदर और उपर वाले visual क अगर हम mask apply कर दें तो वो जो दोनो images उपर नीचे हमारे होंगे layers में वो आपस में एक दूसरे में merge भी हो सकते हैं तो यह layer mask के मदद से हम layout के अंदर भी help ले सकते हैं और यह बहुत interesting टेक्नीक है जो कि हमें photo editing के अंदर भी बहुत जादा help out करती है तो मैं उमीद करता हूं क करता है